Hey guys, this Jay here and आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है because आज की वीडियो में देखेंगे कि how you can calculate कि आज तक आपने Uber में कितना खर्चा किया है, Zomato में कितना खर्चा किया है, Swiggy में कितना खर्चा किया है, Amazon में कितना खर्चा किया है। इस वीडियो के बाद शायद से आप कोने में जाके रोने लगे because आपने इतने सारे पैसे खर्च दिए, आपको पता ही नहीं था, या आप कोई डेटा बेस्ड डिसीजन ले सकें कि आ, यार इतने पैसे Swiggy पे खर्च रहा हूँ, इससे अच्छा तो कुक हायर कर लूँ, उसको पाँच हज़ार की सब्जियाँ दे दूँ, फिर भी मेरे Swiggy ऑर्डर से कम पड़ रहा है। ये रियलाइजेशन हुई थी मुझे इस कैलकुलेशन करने के बाद। सो, सबसे पहले फूड एप्स पे आते हैं कि Zomato Swiggy में कैसे जाने कि आपने आज तक कितने पैसे खर्चे हैं। काफी सिंपल है Zomato का। Zomato का ये क्रोम एक्सटेंशन आ जाता है, ये जिसने भी बनाया big shout out to him. So ये काफी इजी है, आप इंस्टॉल करो, इसे Zomato डॉट कॉम खोलो, साइन इन करो एंड इस एक्सटेंशन पे टैप कर लो। ये आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाएगा, this month, for all month, for all time and this year. तो कोई भी सेलेक्ट करो, सेव ऑप्शन करो, रिफ्रेश करो, ये अमाउंट आपको बता देगा। Swiggy का थोड़ा सा मुश्किल है कि ये Swiggy डॉट कॉम खोलना है सबसे पहले, माई ऑर्डर्स पे जाना है एंड फिर load more orders, load more orders करते रहो। आपके करीबन तीन से पांच मिनट लग जाएंगे कि जब तक लिस्ट खत्म नहीं होती। Then right click करना है, इंस्पेक्ट एलिमेंट करना है, उस पर कंसोल पे जाके ये कोड है, कोड डिस्क्रिप्शन में होगा, कॉपी करना है एंड पेस्ट कर देना है एंड एंटर दबाते ही वो एक वैल्यू दे देगा कि आपने सत्तर हजार खर्चे हैं, आपने बीस हजार खर्चे हैं, आपने दस हजार खर्चे हैं। वो जो टोटल वैल्यू आएगी वो ऊपर से लेके नीचे तक है। अगर आपको एक साल का टाइम फ्रेम जानना है तो वही ऑर्डर्स लोड कीजिए जो एक साल के टाइम फ्रेम में आते हो। एंड फिर जान लेते हैं Uber का। Uber का it's pretty simple, एक लिंक होगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, उस पर क्लिक करो, रिक्वेस्टेड डेटा करो, साइन इन करो, रिक्वेस्ट your data कर दिया। ये दो से चार दिन में आपको डेटा भेज देंगे। पूरी एक जिप फाइल होगी, उस पर जाओ, उस पर ट्रिप्स डेटा होगा, फिर एक सी एस वी फाइल होगी एक्सेल वाली, उस पर जाना है एंड फिर आपकी फर्स्ट ऑर्डर, फर्स्ट राइड से कि आप कहाँ गए थे, क्या लोकेशन है, कितने किलोमीटर आपने ड्राइव किया, सब डेटा इनके पास। तो आपको बस सम फॉर्मूला यूज करना है एंड फिर आप देख सकते हो कि आपने कितने किलोमीटर की राइड करी है Uber से, कितने पैसे खर्चे हैं। एंड फिर आप डिसीजन भी ले सकते हो कि यार अगर मेरी Uber राइड ज़्यादा हो रही है और पर किलोमीटर कॉस्ट ज़्यादा बन रहा है, कि अगर मैं कोई सात आठ लाख की गाड़ी लूँ, उस पर सी एन जी लगाऊँ, तो मेरी रनिंग कॉस्ट दो से तीन रुपये पर किलोमीटर होगी, मेंटेनेंस जोड़ लेता हूँ तो पाँच रुपये होगी, छः रुपये होगी। मेरी Uber तेरह रुपये किलोमीटर, चौदह रुपये किलोमीटर पड़ रही है, तो Uber करने का कुछ फ़ायदा नहीं है। टाइम पे भी नहीं आती आजकल, तो दस दस बीस बीस मिनट का वेटिंग टाइम भी है, इससे अच्छा खुद की गाड़ी ले लेता हूँ। तो वो सारे डिसीजन आप जब डेटा को देखेंगे, एनालाइज करेंगे, तभी ले सकते हैं। Last but not the least, Amazon. Amazon पे भी आपको क्या करना है, गूगल पे लिखना है Amazon request your data. So उस फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है एंड फिर ईमेल आईडी दे देना है एंड ये भी दो से चार दिन में आपको पूरा डेटा भेज देंगे। उस डेटा में ऑर्डर हिस्ट्री में सब कुछ लिखा होगा and the total amount to. तो आपको फिर से वही सम फॉर्मूला यूज करना है एंड आ जाएगा कि आपने दस लाख की शॉपिंग करी है, बीस लाख की शॉपिंग करी है इस डेट से इस डेट तक। एंड फिर आप काफी इंटरेस्टिंग चीजें भी कर सकते हैं कि आपकी टॉप फाइव परचेज क्या थी, कि मे बी आपने टीवी खरीदा हो, मे बी आपने फ्रिज खरीदा हो Amazon से, मे बी कुछ और, तो तीन चार बड़ी बड़ी चीजें खरीदी हैं तो वो दो तीन लाख तो वही हो गया। So that's it for this video. ऐसी शॉर्ट यूजफुल वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। कम्युनिटी के साथ शेयर कीजिए कमेंट्स में कि आपकी क्या रियलाइजेशन थी कि ओ भाई साहब मैंने तो इतने पैसे खर्च दिए Swiggy पे, Zomato पे, Amazon पे। कमेंट्स में लिखना मत भूलेगा। एंड आपके पास तरीके हैं फ्लिपकार्ट के एंड ओला के, तो वो भी बता दीजिए कमेंट्स में। And that's it for this video. I will see in the next one.